हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने गूगल शीट की जो फाइलें डिलीट हो जाती है उसे कैसे रिकवर कर पाएंगे और आपको कौन सी एक ट्रिक लगानी है जिससे आपकी फ़ाइल डिलीट हो तो रिकवर हो जाए। इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे आपको इनेबल करना ज़रूरी है, तभी आप अपने गूगल शीट की फ़ाइल को वापस ला ला पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा भी स्किप कीजिएगा तो आपको चीज़ें समझ में नहीं आएगी, क्योंकि मेन इंपॉर्टेंट हमारा ये जो आप देख रहे हैं टिक लगा है वो है। इसी के विषय में मैं आपसे बात करूंगा कि आप कैसे अपने गूगल शीट जो आपका डिलीट हो जाता है उसे रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं फिर से अपने YouTube channel smart computer tutorial पर। चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि हम, मैं अपने गूगल सीट में आ चुका हूँ। यहाँ से आने के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि एक मैंने सीट बना रखा है टू do list के नाम से गूगल सीट, और मैं चाहता हूँ कि इसे मैं रिकवर कर दूँ। तो इससे पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि जैसे ही आप तीन ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ गूगल ड्राइव का ऑप्शन मिल जाता है। इस गूगल ड्राइव का क्या काम है और ये सीट से क्यों लिंक होता है गूगल सीट से, यहाँ पर आपको डॉक, सीट, स्लाइड्स, फॉर्म्स, बहुत सारे चीज़ ऑप्शंस हैं। आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, जैसे ही गूगल ड्राइव पर क्लिक करेंगे, जैसे ही ड्राइव पे क्लिक करेंगे आपको आपका अपना मेल का ड्राइव खुल जाएगा। इस ड्राइव में आपको देखिए यहाँ पर एक trash नाम का फोल्डर मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए अभी खाली है। मैं आपको दिखा दिया हूँ इसलिए कि अभी जो चीज़ें मैं करूँगा सब कुछ इसी से रिलेटेड होगा। यहाँ पर देखिए ये चीज़ें खाली है और यहाँ पर जो भी आइटम होते हैं वो तीस दिन के बाद ही डिलीट होते हैं। ये चीज़ें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, सबसे पहली बात मैं ये बता रहा हूँ कि गूगल शीट की जो भी फाइलें हम डिलीट करते हैं वो गूगल शीट की फाइलें क्या होता है कि हमारे ड्राइव के trash में आ जाते हैं और यहाँ पर आने के बाद में क्या होता है कि ये तीस दिन तक पेंडिंग होते हैं और तीस दिन के बाद ही यहाँ से परमानेंट डिलीट हो जाते हैं। तो आप जब आप गूगल शीट को डिलीट कर दिए हो तो तीस दिन तक आप गूगल शीट को रिकवर कर सकते हैं। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ है कई बार कि हम गूगल शीट को जब हम डिलीट करते हैं तो वो trash में नहीं जाता है। मैं अभी आपको क्या कर रहा हूँ, मैं लास्ट में बताऊंगा कि ड्राइव के trash में जाती है और कौन सी फाइलें trash में नहीं जाती है। आप दोनों में काफ़ी फ़र्क है, देखिएगा ध्यान से। अभी मैं आपके सामने दो फाइलें डिलीट करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं नीचे वाली फाइल करता हूँ और मैं रिमूव कर देता हूँ। चलिए मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया, ये रिमूविंग यहाँ लिख रहा है, चलिए रिमूव्ड। अब मैं क्या करता हूँ कि गूगल ड्राइव के trash में आ गया और यहाँ से एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, देखते हैं कि क्या ये फाइलें हमारी रिकवर हुई है तो नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है, अभी तो मैं बता रहा था कि जो भी फाइलें आप डिलीट करेंगे वो डिलीट नहीं होता है, बल्कि हमारे ड्राइव के trash में चला जाता है। लेकिन ये फाइलें यहाँ नहीं है, आई है। उसके लिए आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी पड़ेगी। उस सेटिंग की चर्चा मैं लास्ट में करूँगा और मैं बताऊँगा कैसे करना है। इससे पहले यदि आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, और यदि आप दोबारा विजिट कर रहे हो तो हमारे वीडियोज़ को लाइक और शेयर दोस्तों के बीच में ज़रूर करें, और ये नए लोग भी हमारे चैनल के साथ ज़रूर करें कि दोस्तों के बीच में शेयर करें और वीडियोज़ को लाइक करें, क्योंकि आपके लिए इसी प्रकार के टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो मैं लेकर आते रहता हूँ। और भी बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पे ट्यूटोरियल से रिलेटेड पड़े हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड और भी एक्सेल से रिलेटेड, वर्ड से रिलेटेड, कुछ वीडियो एडिटिंग, कुछ एआई टूल्स। मैं बहुत सारे वीडियो प्रॉपरली मैं इस पर डालते रहता हूँ, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आते रहते हैं, मैं आपको इन्फॉर्मेशन अप टू डेट करते रहता हूँ। तो ये एक एजुकेशनल चैनल भी है और ये एक तरह से आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से अपग्रेड कराने के लिए मान के चलिए आपके ये लिए ये एक न्यूज़ चैनल भी है, तो आप दोनों के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए अभी मैं अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इस टू डू वाले लिस्ट को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन फ्लैश हो गया है कि मूव टू trash, मैं यहाँ से यस कर देता हूँ। जैसे ही मूव टू trash कर दिया, अब क्या करेंगे, अभी आप जैसे ही अपने गूगल ड्राइव में आएंगे देखेंगे यहाँ पर टू डू लिस्ट का ऑप्शन दिख रहा है, और आप जब चाहे तब यहाँ से इसे क्या कर सकते हैं, रीस्टोर कर सकते हैं, लेकिन तीस दिनों के अंदर। जब चाहे तब, मतलब दो तीन साल बीत जाए तब मत कीजिएगा, ये होने वाला नहीं है। यानी कि एक इसका टाइम लिमिट है, तीस दिनों के अंदर आप इसे रिकवर कर सकते हैं। तो मैंने दो फाइलें डिलीट करी थी, एक तो इधर से और एक इधर से। दोनों फाइलें में एक फाइलें हमारे trash में मूव हुई और दूसरी फाइलें trash में मूव नहीं हुई, यानी कि दूसरी सीट trash में मूव नहीं हुई। तो इसके पीछे क्या पर्पस था, क्या ये कैटेगरी वाइज है? नहीं। आपको मैं थोड़ा सा डिफरेंस दिखाना चाहता हूँ। ये जो हमारी सीटें हैं जो आप देख रहे हैं, ये हमारी जो सीटें हैं यहाँ पर देख रहे हैं, इसमें एक छोटा सा मार्क लगा है और दिख रहा है अवेलेबल ऑफलाइन। जैसे आप पॉइंटर यहाँ मूव करेंगे, देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अवेलेबल ऑफलाइन, और इसमें कोई भी टिक नहीं लगा है, ये ऑनलाइन ही अवेलेबल होंगे, ठीक है। यानी कि जब तक ये फाइलें आपके सीट पे शो हो रही है गूगल सीट पे, तब तक ये दिखेगी नहीं तो ये चली जाएगी। तो अब करना क्या है कि कौन सी वो सेटिंग करें कि जिसके वजह से हमारा जो है कि जो भी सीट हम डिलीट करें वो हमारा गलती से यदि डिलीट भी हो जाए तो वो गूगल ड्राइव में जाकर स्टोर रहे और मुझे ज़रूरत पड़ने पर मैं उसे वापस निकाल सकता हूँ। उसके लिए आपको थोड़ा सा मैं डिफरेंस और दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पर देखिए चार ऑप्शंस है, चार ऑप्शन में लास्ट वाला अवेलेबल ऑफलाइन हाईलाइटेड है, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें अवेलेबल ऑफलाइन हाईलाइटेड नहीं है। अभी मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से इस फाइल को रिमूव करता हूँ, ऑप्शन आया मूव टू trash, चला गया। यहाँ से मैं करता हूँ मूव टू trash, देखिए मूव टू trash, यहाँ पर ये फाइलें trash में मूव नहीं हुई। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वो ऑप्शन अवेलेबल नहीं था। अभी trash में दो ही फाइलें आपको दिखेंगी। अभी मैं क्या करता हूँ, एक फाइल और बची है यहाँ पर सीट, इसे यहाँ से मैं इनेबल कर देता हूँ। यहाँ से ये कुछ चेंजिंग कर रहा है, थोड़ा देर आप वेट कर लीजिए। जैसे ये हो गया, अब मैं इसे क्लिक करके मूव टू करूँगा trash, तो अब देखिए ये फाइल फिर से trash में चली जाएगी। तो फाइल को या सीट को सडनली या गलती से डिलीट करने पर आप चाहते हैं कि वो trash में आ जाए, तो trash में आने के लिए आप क्या करेंगे, फोर्थ वाला ऑप्शन अवेलेबल ऑफलाइन, उसे आप क्लिक करेंगे, यानी कि उस बटन को इनेबल कर देंगे, तो वो जो भी फाइल आप डिलीट करेंगे ये आपके trash में आ जाता है। यहाँ पर आने के बाद आप जब चाहे तब इसे थर्टी डेज के अंतर अंतर्गत आप रीस्टोर कर सकते हैं। मैं यहाँ से रीस्टोर करता हूँ, फिर से यहाँ से रीस्टोर करता हूँ, फिर से इस थ्री डॉट पे क्लिक करके रीस्टोर कर देता हूँ। अब मैं देखता हूँ यहाँ पर आके कि हमारे तीनों फाइलें जिसको मैंने इनेबल करा था, अवेलेबल ऑफलाइन, अवेलेबल ऑफलाइन और ये अवेलेबल ऑफलाइन, वो सारी फाइलें वापस आ चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से किस प्रकार से हमारे गूगल शीट की फाइलें जो डिलीट हो गई है, जो गूगल शीट डिलीट हो गया है, रिकवर कैसे कर सकते हैं। और आप काफ़ी आसानी से एक ट्रिक के द्वारा गूगल शीट की फाइलें को डिलीट होने से बचा सकते हैं। तो आई होप आज का वीडियो पसंद आया होगा। फिर से आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि अब तक आप हमारे वीडियो पे बने हुए हैं या चैनल पे हमारे अब तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको इसकी ज़रूरत थी इस वीडियो की और आप ज़रूर इससे कुछ सीखे होंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले नोटिफिकेशन पाने के लिए, और दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करें और लाइक करना ना भूलें, क्योंकि आपका लाइक हमें मोटिवेट करता है किसी प्रकार की वीडियो आपके लिए मैं लेकर आ सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।